खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकॉन दबाइए और ABP News को सब्सक्राइब कीजिए।
राहुल गांधी अपने संसदीय क्षेत्र पहुंचे वायनाड। आपको दिखाते हैं किस तरीके से उनके एक फैन ने उनके प्रति अपना स्नेह दिखाया है। जो तस्वीरें सामने आ रही है जरा देखिए।
Fawad Chaudhry says that your stand is confused. Sir, as far as uh,
तो राहुल गांधी के प्रति देखिए कैसे उनके एक प्रशंसक ने अपनी दीवानगी दिखाई।
Fawad Chaudhry says that your stand is confused.
राहुल गांधी आज इसलिए भी चर्चा में है जिस तरीके से उन्होंने आज पाकिस्तान को लताड़ लगाई है।
Sir, as far as uh,
उन्होंने ये कहा कि कश्मीर भारत का अंदरूनी मामला है, आंतरिक मामला है और पाकिस्तान पूरी दुनिया भर में आतंकवाद को फैलाता है।
sir, Fawad Chaudhry says that your stand is confused. Sir, as far as uh, sir, sir, Fawad Chaudhry says that your stand is confused.
और आपको बता दें कि दरअसल पाकिस्तान को लेकर ही कुछ सवाल राहुल गांधी से वहां पूछे जा रहे थे, जब इस दौरान एक प्रशंसक इस तरीके से सामने आया और राहुल गांधी के बहुत करीब पहुंच गया और इस तरीके से उसने अपना स्नेह दिखाया।
Sir, as far as uh, sir, sir, Fawad Chaudhry says that your stand is confused.
हालांकि एक सुरक्षा से जुड़ा मामला भी हो सकता है, सुरक्षा में चूक का मामला, अगर कोई शख्स इतने करीब पहुंच जा रहा है।
Sir, as far as uh, sir, sir, Fawad Chaudhry says that your stand is confused.
दरअसल राहुल गांधी ने कश्मीर को लेकर जो ट्वीट किया था, जब वो jammu kashmir की यात्रा पर गए थे, उन्हें वापस लौटा दिया गया था, उसका पाकिस्तान लगातार इस्तेमाल कर रहा था भारत के खिलाफ।
Sir, as far as uh, sir, Fawad Chaudhry says that your stand is confused.
राहुल गांधी का वो ट्वीट हम आपको दिखा देते हैं किस तरीके से उसको लेकर विवाद हुआ था और पाकिस्तान ने अपने प्रोपेगेंडा के लिए उसका इस्तेमाल किया। यह हालांकि लताड़ वाला ट्वीट है जो बाद में आज यानी कि राहुल गांधी ने जो किया है, jammu kashmir में हिंसा हो रही है, यह हिंसा उस पाकिस्तान के उकसावे पर हो रही है जो दुनिया भर में आतंक का प्रमुख समर्थक है। मैं इस सरकार से कई मुद्दों पर असहमत हूं, लेकिन एक बात साफ कर दूं, कश्मीर भारत का आंतरिक मामला है। माना यही जा रहा है कि राहुल गांधी दरअसल अब डैमेज कंट्रोल कर रहे हैं। जिस तरह की बातें उन्होंने पहले लिख दी थी उससे बिल्कुल अलग हटकर अब उनका ये रुख। आगे कहते हैं वो कि पाकिस्तान समेत दुनिया के किसी भी देश को कश्मीर पर हस्तक्षेप करने का कोई अधिकार नहीं। तो ये राहुल गांधी का नया ट्वीट, ताजा ट्वीट, पाकिस्तान को किस तरीके से उन्होंने घेरा वो आप देखिए। jammu kashmir पर राहुल गांधी मोदी सरकार को लगातार ललकारते रहे, लेकिन उस दौरान उनका एक जो ट्वीट था वो विवादों में आ गया। jammu kashmir के लोगों की आजादी और नागरिक स्वतंत्रता पर अंकुश लगाए हुए 20 दिन हो चुके हैं। ये बात लिखी थी राहुल गांधी ने जब वो jammu kashmir गए थे, जब उन्हें एयरपोर्ट से वापस लौटना पड़ा था। जब हमने शनिवार को श्रीनगर जाने की कोशिश की तब कश्मीर के लोगों पर किए जा रहे बल के बर्बर प्रयोग का एहसास हुआ। तो राहुल गांधी का यह वो ट्वीट था जिसका पाकिस्तान ने भरपूर इस्तेमाल किया। तो आपने देखा किस तरीके की बात कही गई थी राहुल गांधी की तरफ से, और जैसा कि हमने आपको बताया कि वहां के मंत्री, पाकिस्तान के कई मंत्रियों ने इसे रीट्वीट किया था और एक तरीके से पूरी दुनिया भर में उन्होंने यह दिखाने का प्रयास किया था कि देखिए भारत के नेता ही क्या कह रहे हैं। वैसे जब राहुल गांधी ने पाकिस्तान को लताड़ लगाई तो पाकिस्तान का सुर बदल चुका है। ये वो fawad chaudhry हैं जिन्होंने पहले राहुल गांधी की तारीफ की, अब कह रहे हैं नए ट्वीट के बाद कि राहुल आपकी पॉलिटिक्स कंफ्यूजन में है, सच्चाई के साथ खड़े रहिए जैसा आपके दादा ने किया था। अब ये नसीहत दे रहे हैं फवाद।